अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ शीर खुरमा बनाने की रेसिपी, जो कि इंशाल्लाह आने वाली ईद के लिए एक मैंडेटरी रेसिपी है, हर घर में बनती है। आप सभी को इंशाल्लाह आने वाली ईद की ढेर सारी मुबारकबाद। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं शीर खुरमा। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, शीर खुरमा बनाने के लिए थोड़ी सी प्रिपरेशन करनी होती है, जिसमें कि हमें ड्राई फ्रूट्स को भिगोना होता है और उनको छील कर बारीक काटना होता है। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पर छुआरे लिए हुए हैं, ये सूखी वाली खजूर होती हैं क्योंकि ये काफ़ी सख्त होते हैं तो इनको छः सात घंटे पहले गर्म पानी में भिगो लीजिएगा और बादाम को भी छः सात घंटे पहले गर्म पानी में आप भिगो सकते हैं। बाकी जो पिस्ता, काजू और चिरौंजी है, इनको एक दो घंटे पहले भी आप भिगो सकते हैं। तो ये छुआरे हैं छः सात घंटे भीग चुके हैं तो अब ये मुलायम हो चुके हैं और आसानी से कट जाएंगे। सभी ड्राई फ्रूट्स को हम पतला और लंबा काट लेंगे, बारीक काट लीजिएगा। बादाम के छिलके उतार दीजिएगा, पिस्ते के भी छिलके उतार लीजिएगा और जो काजू हैं इनको बस बारीक काट लीजिएगा और चिरौंजी को भी एक दो पानी से धो लीजिएगा। तो ये तैयारी करने के बाद हमें थोड़े से चावल भी भिगोने हैं तो आधे एक घंटे के लिए आप चावल भिगो लीजिएगा। नॉर्मल जो आप रोज़मर्रा के चावल यूज़ करते हैं वो आपको ढाई चम्मच लेना है, two and half table spoon. दो लीटर दूध के लिए two and half table spoon बिल्कुल सफिशेंट है, इसे ज़्यादा नहीं लेंगे क्योंकि हम यहाँ पर खुरमा बना रहे हैं। अगर हम ज़्यादा चावल ले लेंगे तो फिर वो चावल की खीर हो जाएगा। खुरमा में चावलों का इस्तेमाल करना एक तरह की हैक है। आ, मेरी अम्मी इसको यूज़ करती हैं, हमेशा वो खुरमा बनाती हैं तो थोड़े से चावल ज़रूर डालती हैं। इससे वो कहती हैं जो खुरमा होता है उसका एक क्रीमी और रिच टेक्सचर हो जाता है। अगर आप वेस्टर्न यूपी से बिलोंग करते हैं तो आप जानते होंगे इसको शीर नाम से पुकारते हैं और इसमें थोड़ा सा चावलों का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। तो जब तक चावल हमारे भीग रहे हैं, इधर मैंने दूध ले लिया है दो लीटर। हाई फ्लेम पर हम दूध में उबाल आने का इंतज़ार कर लेंगे। जब इसमें उबाल आ जाएगी, गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और लो फ्लेम पर हम दूध को 10 मिनट के लिए पकाएंगे। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। इससे क्या होता है, जो दूध के अंदर एक्स्ट्रा वाटर कंटेंट होगा वो इवेपोरेट हो जाएगा भाप बनकर और एकदम क्रीमी और रिच हमारी शीर बनकर तैयार होगी। तो अभी दूध को हम 10 मिनट के लिए पकने के लिए रख देते हैं। इस दरमियान हमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स जो हमने लिए हुए हैं उनको चॉप करके हल्का सा उनको रोस्ट कर लेना है। तो एक टेबल स्पून देसी घी गरम कर लेंगे और ये देखिए ड्राई फ्रूट्स को मैंने एकदम फाइन चॉप कर लिया है, पतला और लंबा काट लिया है। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स हम इसमें डाल देंगे। किशमिश का इस्तेमाल मैं अभी नहीं कर रही हूँ, लास्ट में यूज़ करूँगी। तो अभी मीडियम फ्लेम पर हमें ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। इससे जो ड्राई फ्रूट्स है इसका एक बहुत अच्छा नटी फ्लेवर आ जाता है और बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं ये हल्के से फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स। तो बस यहाँ पर हमारे ड्राई फ्रूट्स फ्राई हो गए, इनको हम निकाल लेंगे और दोबारा से पैन के अंदर हमें एक चम्मच देसी घी गर्म कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने सेवई ली हुई है, ये मैंने बारीक वाली सेवई ली है, आप चाहे तो जो हल्की सी इससे मोटी होती हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। और 50 ग्राम के करीब है, कप से नापेंगे तो एक कप सेवई है ये। अब हमें सेवई को भी भून लेना है। वैसे ये ऑलरेडी भुनी हुई आती हैं, लेकिन थोड़ा सा इसको घी के साथ भूनते हैं तो इसकी खुशबू और भी ज़्यादा बढ़ जाती है।
और बस थोड़ी सी क्वांटिटी में ही सेवई का इस्तेमाल होता है। ये थोड़ी सी क्वांटिटी दूध में जाकर काफ़ी बढ़ जाती है। तो बस ये पचास ग्राम सेवई है, इनको मैंने रोस्ट कर लिया है। इधर जो चावल भिगोए थे, इसको थोड़ा सा पानी डालकर हमें मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। इधर दूध को पकते हुए भी दस मिनट हो गए। दस मिनट के बाद जब हमारा दूध थोड़ा सा पक जाएगा, हमें इसके अंदर चावलों का पेस्ट डाल देना है। तो एक फ़ाइन पेस्ट बनाया था मैंने चावलों का, वो हम इसमें डाल देंगे और अब फिर से हम इसको दस मिनट के लिए पकाएंगे। तो गैस के फ्लेम को मीडियम करके लगातार चलाते हुए हम इसको पकाएंगे, क्योंकि हमने चावल डाले हैं, अगर हम नहीं चलाएंगे तो गांठें बन जाएंगी। तो यहाँ पर तकरीबन दस मिनट हो गए चावल डालने के बाद इसको पकाते हुए। टोटल बीस मिनट हो चुके हैं दूध को पकते हुए। तो इस टाइम पर अब हमें डालनी है इसके अंदर जो हमने सेवइयाँ भून कर रखी हैं और इनको मिला देना है। और इसी के साथ हमें इसमें डाल देना है ड्राई फ्रूट्स जो कि हमने रोस्ट करके रखे हुए थे। और फिर से अब हमें इसको पकने के लिए रखना है। हाँ, इसी बीच में हमें इसमें शक्कर भी ऐड कर देनी है, चीनी। तो ये थ्री बाय फोर कप मैं चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें कंडेंस्ड मिल्क भी डाल सकते हैं या फिर मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन ये जो आज खुरमा बना रही हूँ विदाउट कंडेंस्ड मिल्क और विदाउट मिल्क पाउडर के बना रही हूँ। उसके बावजूद आप देखेंगे आपको पता ही नहीं लगेगा कि आपने इसमें ये जो एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं ना इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए वो नहीं डाली हैं, क्योंकि जो हमने इसमें हैक यूज़ करी है ना चावलों की, वो इसके टेस्ट को एक नेक्स्ट लेवल पर ही लेकर चली जाएगी। बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है इसका। तो सेवई, ड्राई फ्रूट्स और चीनी डालकर भी मैंने इसको दस मिनट और पकाया। तो टोटल जो टाइमिंग है इसकी पकने की, दूध में उबाल आने के बाद तीस मिनट है। तो तीस मिनट में हमारा ये ज़बरदस्त खुरमा बनकर तैयार हो जाता है। और लास्ट में गैस के फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद हम इसमें एक tbsp kewra water डाल देंगे और एक टीस्पून छोटी इलायची का पाउडर डाल देंगे और बहुत अच्छे से इसकी मिक्सिंग कर देंगे। अब हमें क्या करना है, पाँच सात मिनट के लिए इसको गैस बंद करके एक साइड में रख देना है। उसके बाद हम इसमें जो किशमिश हमने अभी नहीं डाली थी उसका तड़का लगा देंगे। इससे क्या होता है, टेस्ट भी अच्छा आ जाता है और एक रिस्क जो रहता है ना कि किशमिश डालने के बाद दूध फट ना जाए, वो रिस्क बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, क्योंकि हम लास्ट में इसमें किशमिश ऐड करते हैं और जब ये हल्की सी पाँच सात मिनट ठंडा हो जाता है उसके बाद इसमें किशमिश डालते हैं तो खुरमा कभी भी नहीं फटता है। तो एक चम्मच देसी घी में मैंने इसमें तकरीबन पच्चीस तीस किशमिश डाली हैं और इसका तड़का लगा दिया है। और बस यहाँ पर हमारा खुरमा सर्व करने के लिए एकदम तैयार है। तो आप चाहें तो इसको गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं और चाहें तो इसको ठंडा भी सर्व कर सकते हैं। तो आप चाहें तो ईद के एक दिन पहले रात में ही इसको बना कर रख लें, क्योंकि पर्सनली जो इसके बेस्ट रिजल्ट्स मुझको लगते हैं वो ठंडा होने के बाद आते हैं, लेकिन कुछ लोग की प्रेफरेंस रहती है कि वो गर्म भी इसको खाते हैं। तो ये आपकी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग है, जैसा आपको पसंद हो। और बहुत ही ज़बरदस्त ये खुरमा बनकर तैयार हुआ है और बहुत टेस्टी है और एकदम रिच और क्रीमी इसका टेक्सचर है और एकदम कमाल का बनकर तैयार होता है। लास्ट में हम इसको थोड़े से पिस्तों से और बारीक कटे हुए छुआरों से चाहे तो आप इसको गार्निश कर सकते हैं।
तो ट्राई कीजिएगा Sheer Khurma की आसान और ज़बरदस्त सी रेसिपी और मुझको अपनी फ़ीडबैक्स भी ज़रूर दीजिएगा कैसा बनकर तैयार हुआ आपका Sheer Khurma. और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और इंशाल्लाह ईद आ रही है, ईद की आप सबको ढेर सारी मुबारकबाद। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।